दोस्तों स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में दोस्तों ऐसी खबर आ रही है कि डिफेंस मिनिस्टरी ने अफीशल्स को ऐसा आदेश दिया है कि फ्रांस के साथ जो जेट इंजन टॉक श्टर रही हैं उनको एक महीने में पुरा किया जाए जानी कि एक महीने में हमें फ्रांस के साथ एक फाइटर जेट इंजन की डिल देखने को मिल सकती है Defense ministry ने official को बताया है कि वो फ्रांस के साथ मिलकर एक नए fighter jet को को develop करने की जो negotiations हैं उन्हें एक ही महीने में पूरा कर ले Defense ministry ने इसको India के ambitions को complete करने के लिए एक key component बताया है आपको बता दें कि इससे पहले एक jet engine को बनाने के लिए जो collaboration करना था उसको लेकर बाचित बहुत लंबे समय से चल रही थी और ये मामला काफी समय से लड़का हुआ था इसका मेन कार्म तो यही था कि इसकी रिसर्च एंड डिवैल्मेंट कॉस्ट जो नए इंजिन की होने थी उसको लेकर उसकी फैनेंसिक को लेकर कुश डिफरेंसिस थे इंडिया को भी 110 के एंड के तरस्ट वाले इंजिन की जरूरत है जो की अडवांस मीडियम कॉमबेट एक राफ्ट एमसीय को पावर कर सके और हमारे दूसरे एक राफ्ट को भी पावर कर सके इंडिया फ्रांस के साथ बाचीत कर रहा था कि दोनों देश मिलकर एक नया इंजन डिवेलब कर सके पिशले साल देसंबर में डिफेन्स मिस्टर राजना सिंग ने बताया था कि फ्रांस ने भारत के साथ मिलकर स्ट्रेटिक पार्टनर्शिप मौडल के अंडर एक मिलिटरी इंजिन को बनाने के लिए सहमती जताई है एक नया फाइटर जेट इंजिन कॉम्पलेक्स बनाया जाएगा जिसे DRDO स्पीर हेड करेगा और उसके उपर काम चल रहा है फ्रेंच मैनिफेक्चर साफरान के साथ मिलकर 110 के थ्रस्ट वाला इंजिन बनाया जाएगा इसके साथ ऐसी ख़बरे ये भी थी कि इस इंजिन को अब स्केल करकर 125 के थ्रस्ट वाला इंजिन डिवैल्ब किया जाएगा जो कि हमारे AMC fighter jet की power requirements को पूरा करेगा फ्रेंच इंजिन मैनिफेक्चर साफरान ने complete technology transfer को आफर किया है और इंजिन को develop करने में मरत करने का भी आफर किया है इस मेरा fail deal में बचे offset credits का इस्तिमाल किया जाएगा detailed studies के बाद पता चला था कि इसमें से 200 million euros offset deal से आएंगे और उसके साथ ही जो बाकी बचे 500 million euros होंगे उसे government raise करेगी तो चलिए अब भी जानते हैं कि 125 के अनके thrust वाला engine कैसा होने वाला है और उसके बारे में detail में जानते है दोस्तो आज की इस तारीक में भारत को किस चीज़ की सबसे ज़रा जरूरत है भारत को जरूरत है self-reliance की आतम निर्भर बनने की हम हर शेतर में आतम निर्भर बनना चाहते हैं और यही काम हम defense manufacturing में भी करना चाहते हैं तेजिस fighter aircraft को बना कर हमने aerospace ecosystem बनाने में अपना पहला कदम उठाया है लेकिन चाहे कि हमने तेजिस fighter aircraft को बना लिया है और future में तेजिस माक 2 जैसे fighter aircraft भी बना लेंगे और twin engine deck based fighter aircraft जैसे aircraft भी बना लेंगे लेकिन एक कमी हम अभी तक दूर नहीं कर पाए हैं वो है engine की हमारे देश ने जो अभी तक engine बनाए हैं वो इतने up to the mark नहीं हैं कि वो हमारे aircraft को power कर सके और हमें एक ऐसे engine की जूरत है जो कि हमें आतम निर्बर बना सके जैसा कि हम देख चुके हैं कि एक देश के उपर जब sanctions लगा दिया जाते हैं या दूसरे देश उसके विरुद हो जाते हैं तो उसका क्या हल होता है उस देश की अर्थ विवस्ता पूरी तरह खतम हो जाती है और ऐसा ही अगर उस देश के खिलाफ युद्ध शेड़ दिया जाए तो वो युद्ध भी वो देश हार जाएगा जो कि पूरी तरह आतम निर्बर नहीं होगा तो इसलिए आज हम 125 कें थर्ष क्लास वाले इंजिन की बात करेंगे जो कि स्कोई 30M की आई को भी पाउर कर सकेगा दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं कि जी टी आरी और साफरान के बीच बाते चल रही है जिसमें एक नया 110 कें थर्ष पाउर वाला इंजिन बनाया जाएगा जो कि हमारे AMC फाइटर एक राफ्ट को पाउर करेगा ये एक M88 4 Eco Core का इस्तिमाल करेगा M88 Core वो Core है जो कि राफेल विमान के अंदर इस्तिमाल किया जाता है इसी Core के इस्तिमाल से भारत एक नया 110 कें थर्ष वाला इंजिन बनाने वाला है जिसमें 75 कें का ड्राइ थर्ष होगा और 110 कें का वेट थर्ष होगा ये 110 कें की पाउर वाला इंजिन हमारे तेजिस माक्टू एक क्राफ्ट को भी पाउर कर सकेगा ट्वीन एंजिन डेक बेस्ट फाईटर एक क्राफ्ट को भी पाउर कर सकेगा और A.M.C.A. फाईटर जेट को भी पाउर कर सकेगा लेकिन इतनी पाउर होने के बावयुद भी ये हमारे स्खोई 30 M.K. फाईटर एक क्राफ्ट को पाउर नहीं कर पाईगा जो कि हमारी इंडिनेर फोर्स की बैक बोन है और इसी कमे को दूर करने के लिए और स्खोई 30MK फाइटर एक राफ्ट को सुपर स्खोई स्टैजिट की उपर अपग्रेड करने के लिए हमें एक 125KN की पाउर वाले इंजिन की जूरत है जो कि हमें इस 110KN के इंजिन को अपग्रेड करकर या अपस्केल करकर मिल सकता है हम इस 110KN के पाउर वाले इंजिन को अपस्केल करकर एक 125KN थ्रस्ट क्लास का इंजिन मना सकते हैं जिससे कि हम हमारे स्खोई 30MK फाइटर एक कराफ्ट को पाउर कर सकते हैं हमारे स्कोई 30MK फाइटर एक क्राफ्ट में अभी AL-31FP इंजन लगाया गया है जो की 122KN के करीब पावर जनरेट करता है हम हमारे देश के 1500 के करीब स्कोई 30MK फाइटर एक क्राफ्ट को सुपर स्कोई स्टैनर्ड के उपर अपगेड करना चाहते हैं और इस अपगेड के लिए रशिया ने हमें उनका AL-41F 142KN पावर वाला इंजन आफर किया है लेकिन जैसा कि अभी स्थिती चल रही है यूक्रेन और रशिया के बीच जंग चल रही है और रशिया के उपर सैंक्शन्स लगाया जा रहे हैं तो ऐसा हो सकता है कि ऐसी मूव्स की जाएं जा ऐसे कदम उठाए जाएं जिसके तहत भारत को रशिया के साथ कोई भी बिजनस करने से रोका जा सके ऐसा हो सकता है कि पुरानी डील्स को लेकर तो हमें ना रोका जाए लेकिन जो हम नहीं डील्स करेंगे उसको लेकर हमारे उपर प्रेशर बनाया जा सकता है तो ऐसा हो सकता है कि ये सूपर स्कुई अपग्रेड हमें खुद करनी पड़े और यहां किसी वेस्टर्न कंट्री के साथ करनी पड़े तो क्योंकि ये एक रशियन प्लैटफॉर्म है तो रशिया भी ये नहीं चाहेगा कि इसमें किसी वेस्टर्न इंजिन का इस्तिमाल किया जाए या किसी ऐसी एक्विमेंट का इस्तिमाल किया जाए जिससे कि उनको कोई हानी पहुंचे तो हम एक ऐसे इंजन का इस्तिमाल कर सकते हैं जो कि हमने खुद मिलकर बनाया है और फ्रांस के साथ मिलकर बनाया है जो कि एक 125 के अन थर्ष क्लास का इंजन होगा जो कि हम इस एक राफ्ट में इस्तिमाल कर सकेंगे ऐसा बताया गया है कि इंडो फ्रेंच कमपनी से तनी कॉंफिडेंट हैं कि एक 125 के अन के इंजन को बनाया जा सकेगा जो कि 7 साल से कम के समय में फ्लाइ टेस्ट के लिए तयार होगा और 9 साल में ये प्रड़क्शन में अंटर हो जाएगा और इसके साथ ही ये इंजन ऐसे बनाया जाएगा कि ये भारत के ड्राइ और हुमिन एनवार्मेंट में अच्छी तरह काम कर सके यहाँ पर आपको बता दें कि ऐसी पहले भी खबरे आती रही हैं कि जो वेस्टन इंजन्स हैं वो इंडियन कलाइमेट के अनुसार अच्छी तरह काम नहीं करते हैं और इनका थरस्ट इंडियन इंवार्मेंट कंडिशन्स में 10-15% कम हो जाता है और इसके कार्ण इनकी परफॉर्मेंस के उपर काफी असर पड़ता है लेकिन जो इंजन हमारे देश में खुद बनाया जाएगा और जो हमारे कलाइमेट कंडिशन्स के हिसाब से टून्ड होगा वो हमारे कलाइमेट कंडिशन्स में बहुत अच्छी तरह काम कर सकेगा और इसके साथ ही जो 125 के अंट्रस्ट वाला इंजिन होगा, इसमें एक Reduced Radar Signature होगा, इंप्रुवड हीट मेंजिमेंट होगी, जिसके इस्तिमाल से जिसी एक राफ्ट में इसका इस्तिमाल किया जाएगा, उसका Radar Crossaction कम होचाएगा, और उसका heat signature भी कम हो जाएगा जिससे की modern combat conditions में उसकी survivability भी काफी बढ़ जाएगी और इसी के साथ ही हमारा देश या डिया डियो एक ही तीर से दो शिकार कर लेगा वो ऐसे कि हम एक engine तो develop कर ही रहे हैं और इसके साथ ही साथ हम उसी engine को upscale करकर हमारे सबी fighter aircraft में उसका इस्तिमार कर सकते हैं और हर तरह से self-reliant हो सकते हैं तो इसी लिए ये project हमारे लिए काफी important होने वाला है और इसी project में आगे चलकर एक 125 km thrust class वाला engine जरूर develop किया जाना चाहिए तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही अगर आपको जी वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जै हिंद जै भारत